हेलो फ्रेंट्स क्या आपने भी अपनी रिटर्ण जो भरी है वो बैंक स्टेट्मेंट के देखे बिना वर्दी आपके बैंक स्टेट में हो सकता है बीस लाग रुप आरे हो और आपने इंकम टेक्स रिटर्ण में केवल पांच लाग रुप इंकम डिकले करी हो क्या जो हैं कि स्टेट्मेंट से किन चीजों का ध्यान रखना सो देट नोटिस ना सके तो बिना देरी करें स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो लेस्ट स्टार्ट एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग केस में आपसे डिस्कुस कर रहा हूं आई यह मॉस्ट ओप दा केसिस में जो नहीं करते उस केस में यह वाले केस एपलिकेबिल होते हैं और इंकम डेक्स का आने वाले आठ सालों में इस चीज का नोटिस आ सकता है देखिए पहले आप समझ लीजे सोड़ा सा इस केस में क्या है बैंक स्टेटमेंट में जो ट्रांजेक्शन है वो तेरा लाख रुपे क करा 6,000,000 रुपे हमारे पास किसी नए ट्रांस्वण आप क trickरे साड़े चाही लाख रुपे फिर सेल्री आई और फिर कैस पॉसरी ओप można में इक लाख रुपे मैं जो जो सेल्री हमारे पास केसी लाख और हमारे पार ट्रांसफर से कितने आए 6 लाख रूपे तो कल को आपसे income tax केवल यह कहेगा भाई आपकी credit side में 13 लाख रूप पड़े वे आपने 5 लाख रूपे इंकम दिखाए यह बाकी के जो आपके पैसे उस पर में tax क्यों ना लगाऊं तो आप उस reply में क्या reply देंगे क् कि आपकी जो remaining income उस पर tax interest penalty ना लगे तो यहां से start होता है काफी लोग में इसने पूस्कते भी हैं जो salary employees हैं कि sir हम तो सब income पर tax देते हैं और यह बार-बार tax क्यों लगेगा तो आपको दोस्तों इसका records रखना पड़ेगा और example देखिए अगर आपने cash deposit करा है आपकी salary income है तो आपके पाक cash का आने का कोई मतलम नहीं है बट cash कहां से आ सकता है वो मैं आपको बताता हूँ reason आपको क्या रखने आपने last year तीन लाख रुपे विड्रोल करे थे किसी काम के लिए बट वो उस काम में वो पैसे यूज नहीं हो पाए तो आप एक reply ये दे सकते हैं कि हमने पहले ये विड्रोल करें थे वो हमारे पास पैसे यूज नहीं कर पाए तो हमने वो दुबारा यूज करें क्योंकि salary के केस में क्या होता है दोस्तों जो आप cash deposit करना है तो उसमें assessing officer ये मान लेता है कि आप कोई और पैसे कहीं और से भी कमाने है वो आपने अपने income tax return में शोर नहीं कर रहा है second reply आपका ये भी हो सकता है कि हमने किसी को पैसे दे रखे दे cash given to someone और वो हमें बापिस मिला है बट यहां पर 20,000 वाली limit लग जाती है उस limit का जरूर धियान रखिए आप ये कहेंगे कि 10 लोगों को हमने पैसे दे रखे थर्ड जो transfer वाली चीज बताएगी आपके पास कहीं स transfer आते हैं for example 6 लाख रुपे आपके पास transfer आये हैं तो ये किस चीज से आये हैं तो आप दिखा सकते हैं कि loan advance आपने लिया है या पहले दे रखा था तो सबसे ज़रूरी चीज यहां पर क्या है कि आपको reports maintain करने पड़ेंगे लोग कह देते हैं कि salaried employees को कुछ चीज maintain करने की जरूरत नहीं है बड़ यह चीज गलत है जो salaried employees है या जो regular books maintain नहीं करते regular books maintain नहीं करते उन लोगों के लिए भी सबसे ज़्यादा जरूरी चीज क्या है कि वो अपनी 8 सालों के records proper maintain करें किसी भी साल के जो bank statement है actually क्या हो रहा है लोग जल्द बाजी में अपनी return file कर देते हैं और उससे क्या होता है कि बाद में problem आती है उनके पाप को record नहीं होते तो आपको पहले तो 8 years के record maintain करने चाहिए आप किसी भी category में आते हैं और कोशिश यह करें अगर आपकी salary अच्छी है अच्छी कमीन 10 लाग रुपे से उपर है 12 लाग से उपर है और आपके account में transaction salary से ज़्यादा हो रही है तो एक balance sheet अपनी ज़रूर बनवाएं मैं next video में बताऊँगा कि balance sheet क्या होती है basically balance sheet में हमारा आता है assets, liabilities, capital हमारी कितने बढ़ले किस्ते हमें लेना है देना है तो आप एक CA को ये consultant के थूरू ये वाली चीज़ ज़रूर करा है क्योंकि आप high salary income में है और मैं even देखता हूं कि 5 लाग रो salary आरे बट फिर भी आपक 40,40,000,000 transaction हो रही है तो उस case में मुझे लगता है कि future में आपके पास notice आने वाला है अगर आप proper अपने records maintain नहीं कराने है तो दोस्तों ये एक बहुत छोटी सी video थी कि आपने income दिखाई है कम, account में transaction ज़्यादा हुई है तो आपकी ज़्यादा transaction होई है अगर वो income है तो आप अपनी income tax return में दिखाई है अगर वो income नहीं है तो उसका पूरा हिसाब रखिए आठ सालों का आपको हिसाब रखना है जिससे future में कभी भी कोई notice ना सके तो इस तरह की video जो मैं आपके बना रहा हूँ क्योंकि मैं ये problem देख रहा हूँ मेरे पाफी clients आते है जिनके notice आता है उसने 12,000,000 रुपे cash deposit करा था अपने account में और उसका कोई भी उसने return फाइल नहीं करा था तो अभी उसका recently notice आया था कि आपने 12,000,000 रुपे जो जमा करें उसका source of income बताई है तो उस case में उस पर interest penalty लग सकती थी बढ़ हमने उसे return वगरा फाइल करा तो इस तरह की notice future में आने वाला है और future में हमें ध्यान भी नहीं रहता कि हमने अपनी ITR कैसे फाइल करें तो I think यह बहुत valuable वीडियो होने वाला है आप लोगों के लिए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को subscribe कर दीजिए और